पूरी दुनिया मोसम में बदलाओ की वचा से काफी परिशान है साइरिस का ये मानना था कि आने वाले दस सालों में सारी के सारी बर्ष पिकल जाएगी और पहाड़ों पर बर्ष की ते भी पिकल कर तूट जाएगी इससे है बहुत नुकसान होगा जिसके जिमेदार इनसान खुद होंगे इसके बाद तेरा सु मिटर की उन्चाई पर एक क्लाइमिट स्टेशन को दीखते है बहाँ पर कुछ साइटिस्ट मौसम के बारे में ही पता करने आए हुए थी इनमें एक साइटिस्ट जैनिक था उसके साथ बागी की तिन साथी और उसका एक डॉक था जो सबी उस स्टेशन पर काम कर रहे थी और मौसम के बारे में जाँच परताल करने आए थी जैनिक ने रात को काफी नशा किया हुआ था सुबा होते ही वो एक तेस वाज से जाकता है उसकी साथ ही उसे बुलाने आई थी जैनिक ना चाते हुए भी बाहिर आता है कभी उसको पता चलता है कि इस स्टेशन से कुछ दूरी पर जो मौसम के बारे में पता करने वाली मशीन लगाई हुई है वो खराब हो गई है वो ठीक से काम भी नहीं कर रही उस मशीन के बगार ये ठीक से काम भी नहीं कर पा रहे थी इसलिए इन्हें उस मशीन को जल से जुर्ड ही करना होगा जैनिक कोई उस मशीन को ठीक करने जाना था इसलिए ये सब की बात मान लेता है जब ये बाहर जाता है तो बाहर अपने डॉक को देखता है जो अच्चीब तरीके से एक पहाड को देख रहा था जैसे उस डॉक को उन पर फीले बाहरों पर कुछ अजीब सा नजर आ रहा हो यहीं पर जैनिक का साथ ही उससे कहता है जैनिक हमें यहां रहते हुई काफी वक्त हो गया है तुम बहुत अलग रहते हो ऐसा क्यों है बलकि ऐसी चकापर तो हमें एक साथ रहना चाहिए अच्छी दोस्ती करने चाहिए दूसरे से जैनिक कहता है मैं इसकी वज़ा तुम्हें बाद में बताऊंगा अभी विल्हाल तो मेरे पीछे आओ जब ये जा रहे थे तभी जैनिक का डॉग भूंकते हुए अलग रास्ते पर चला जाता है जब ये दोनों भी उसका पीछा करते हैं वो रुक कर एक पहाड को देखते हैं जो लाल रंगी बर्व की तैसे इंठका हुआ था वो इस पर्व को देखर हैरान भी थे और खुश भी इसलिए यहाँ पर जैनिक का साथी इस पर्व का सेंपर नेता है ताके बात में ये इस पर रिस सर्च इस पर चांच कर सके जैनिक को पासी कुफा से अजीब सी आवासे भी आती हैं लेकिन वो इस बात पर ध्यान नहीं देता और क्लाइमेट मिशीन का ट्रास्वार्मर ठीक करने लगता है और उसका डॉग उस रवास का पीछा करता हुआ गुफा तक चला जाता है वही पर पत्थरों के पास एक लॉम्री थी जो अजीब से सांस ले रही थी उसके पेट में कुछ खिल भी रहा था अचानक से उस लॉम्री का पेट भट जाता है बाहर जैनिक को अपने डॉग की रोने की आवास भी आ रही थी इसलिए ये जंद बासे में चुप उटने लगता है तो इसका सर तक्रा जाता है इसका साथी भी पहार से गिर गया था जब ये जाकर देखते हैं तो इसका डॉग रो रहा था उधर हे ये लॉम्री की लाश को भी देखते हैं पर इसके डॉग के जिसम पर भी अजीब सी चोट का निशान था गुफा की अंदर से और भी अजीब सी अवासे आ रही थी पर जैनिक उन पर कोई धियान नहीं देता और अपने डॉग को बाहर ले आता है ये वापिस से अपने स्टेशन पर आ गए थी जैनिक का साथी वो बर्फ का सेंपल अपनी दूसरी साथी को देता है जो अपने साथ लाया था इनकी साथी उसे चेक करती है कहती है ये अचीब चीज़ है कोई अचीब पैक्टिरिया जो इंसान या फिर चानवरों से मिलकर अचीब सी क्रियेचर पैदा कर रही है वो जैनिक से कहती है जहां से तुमें ये सेंपल मिला है गुफा के पास कोई खत्रा नहीं है, लेकिन ये फिर भी अगले दिन जाने का फैसला करते हैं, इनका एक साथ ही कहता है, दो दिन बाद प्राइम मिनिस्टर अपनी टीम के साथ आने वाली है, तो हम में से कोई भी उन्हें उस लाल चटान के बारे में कुछ सही बताएगा, ज प्राइम मिनिस्टर को देखते हैं, जो कुछ रिपोर्टर्स के साथ आई हुई थी, कि साथ जैनिक की पुरानी दोस्ट भी थी, जिसका नाम टेंचा था, पर जैनिक और इसके तर्म्यान में अब अलेदगी हो गई थी, टेंचा भी पहले बहारों पर ही काम किया करती थी, इसलिए जैनिक के साथ ही उसे समझा रहे थे, कि तुम मिनिस्टर की टीम को कुछ भी नहीं बताओगे, क्योंकि ये जिर्फ उनका एक ट्रिप की तरह है, वो बिला वज़ा ही डर जाएंगे, इसलिए जैनिक का साथी उसे नशीकी दवा भी दे देता है, ताकि ये किसी को क अपनी दोस वेंचा को ना बता दे, जैनिक जब बाहिर आता है, तो उसे किसी की चलने की आवाज महसूस होती है, ये फॉरन से अपनी साथियों को बुडाता है, वो चीज जैनिक पर हमला कर रही थी, जब उसके साथी बाहिर आते है, जैनिक सबसे कहता है, चूप चाओ, म ऐसा कुछ नहीं है, तुम्हें गलत फहमी हुई है, जाओ जाकर आराम करो, जैनिक अपने डॉब को लेकर सोने चला जाता है, सुबा को जैनिक टेंचा को भी फोन करके बताता है, कि आगे मत जाना, तुम्हारी चान को खत्रा हो सकता है, पर वो भी इसकी बात नहीं मानती, और अपनी टीम को आके चाने का बोल देती है, फिर चैनिक अपनी साथी को उसी पहार के पास लेकर जाता है, जब ये जाकर देखते हैं, तो जो उस पहार पर लाल रंग का बेक्टेरिया था, वो खतम हो गया था, फिर भी चैनिक के साथी थोड़ा सा सेंपल ले लेती है, जिसने अपने ऊपर खोल चड़ाया हुआ था, ये उसी देखकर डर जाता है, और टांग मार कर पीछे करता है, इन सब के दोरान मिनिस्टर भी अपनी टीम के साथ आगे बढ़ रही थी, और ये खुब सूरच का रुकर तस्वीरे ने लेने लगते हैं, ये सब भी चैनिक क और उसकी साथ ही अजीब सी कीड़े पर रिसर्च कर रहे थी, तो वो हिलने लगता है, जिससे सब डर गए थी, उनकी साथ ही कहती है, इसकी अंदर वो ही नाल बैक्टिरिया है, जो उस पहार पर से मिला था, वो बताती है, ये अजीब कीड़ा लॉंडी और मच्छर की डिय और ये लाल बैक्टिरिया है, जो जान्वरों की डियने से मिलकर अजीब सी क्रियेचर पैदा कर सकता है, वो कहती है जो वो लाल बैक्टिरिया जिस पहार पर था, उसकी बर्फ जब पिगली होगी, तो वो पानी में शामिल हुई होगी, जिस पानी को लॉंडी ने पिया हो इन दोनों के डियने से मिलकर ये केड़ा पैदा हुआ है, जैनि कहता है, अगर इसी तरह का कोई और चान्वर इंसान को काट ले, तो क्या होगा, वो बताती है, अगर ऐसा हुआ, तो इनसान का दिमाग भी चान्वर की तरह हो जाएगा, जिसके बाद जैनिक अपने कमरे मे आती है, वो जिब जैनिक से बात कर रही थी, तो अपने डॉक की रोने की आवास को भी सुनती है, कहती है, जैनिक अभी तो कुछ मत करना, मैं आ रही हूँ, हम मिलकर उसे बचा लेंगे, उदर चिस कैमरा मैन को मच्छर ने काटा था, उसकी हानद भी खराब हो रही थी, ल नहीं सब के बारे में मिनिस्टर को बता दूँगा, पर उसकी टीम के लोग उसे मना करते हैं, कहते हैं पागल मत बनो, इस लाल वे केरिया वाली बात से, लोग फजूल में टर जाएंगे, और ड्रामा बनेगा, हम इस पर रिसर्च करके, कोई ना कोई हल निकान लेंगे, औ अधर टेंचा की टीम में कैमरा मैन को भी पोहार हो गया था, इसलिए पूरी टीम उधर ही रुखने का सोचती है, उस कैमरा मैन को मच्छर ने जहां पर काटा था, वो हिस्सा सूच गया था, और उधर बस भी पढ़ने लगी थी, टेंचा सब से कहती है कि नहीं, हमें दिगेर्द चपकर लगा रही थी, ये सब उस चील को देखकर डर गए थी, मिनिस्टर का बोडी गार्ड उस चील को घूली मारने की कोशिश करता है, लेकिन चील अचानक से गाइब हो जाती है, सब समझते हैं कि वो जा चुकी है, पर ऐसा नहीं था, वो अचानक से आकर ब चील ने काड़ा था, मगर टीजा की टीम के आधे लोग बाहिरी रह गए थी, टीजा जैनक से कहती है, हमें जल्दी मदद बुलानी होगी, तुम कॉल करो, पर जैनक का साथी बताता है, कि हमारे दो साथी उन फोन को लेकर साथ ले गए हैं, जो दूसरे स्टेशिट पर आते हमें मदद के लिए सेटलाइट फोन ही चाहिए, ये अब कुछ भी नहीं कर सकते थी, तबी जैनक को अपने डॉग की आवास आती है, ये बड़े ही धियान से देखने चाता है, क्योंकि इसी ऐसा लग रहा था कि उसके अंदर से भी कोई अचीप सा क्रियेचर निकला ह इतन स्टेशन पर टेंचा जैनक के साथी से पूछती है, सच सच बताओ, तुम हम लोगों से क्या चुपा रहे हो, बाहिर जैनक के दो साथी मौसम के बारे में पता करने वाली मेशीन तक पहुंच गए थे, पर वहाँ पहुंच कर इन्हें पता चलता है कि अंदर जाने के अबी तो दोनों के पास नहीं थी, ये दोनों एक दूसरे से छगडा कर रहे थे, पर तभी इनमें से एक साथी ताले को ही तोड़ देता है, जब ये अंदर चाते हैं, तो जैनक की वो साथी, जो उस कीड़े पर रिसर्च कर रहे थी, वो उसको अपनी सार डपे में बंद क के लाई थी, जब ये उसे खोलते हैं, वो करियेचर अचानक से उसके मूँ पर चिपक जाता है, जब ये उसको खुद से चुटवाने की कोशिश करती है, तो इसका साथी एक पत्थर उटाकर उसकी सर पर मारता है, वो कीड़ा करियेचर तो दूर चला गया था, पर जैनक क को देखती है, जैनक उसको अपने डॉक का पेट दिखाता है, जिसमें कोई चीज चल रही थी, वो जैनक को एक इंजेक्शन देती है, कहती है इसका यही हंट है, पर जैनक अपने डॉक को खतम करना चाहता था, क्योंकि उसकी टगलेफ वो और नहीं देख सकता था, पर आ गया था, और इसने अपनी दोस्त को भी मार दिया था, वो आकर कहता है, जल्दी से दर्वासा बंद कर लो, क्योंकि मेरे पीछे एक बक्री है, जो क्रियेचर में बतल गई है, और मच्छर भी, दोनों मेरे पीछे आ रहे थे, जब यह अंदर आता है, तो दोनों जान पहालों में गुम हो गई, और उसे के पास ही फॉन था, इतने में क्रियेचर बक्री दूपारा से दर्वासा तोड़ने की कोशिश करती है, तो कोई आम बक्री नहीं थी, वो एक खौफ नाक राक्ष साकतवर बक्री बन चुकी थी, जो पूरे स्टेशन को सोर सोर से हिला र देती है, सब पहादूर मिनिस्टर को देख रहे थी, उसने बक्री को मार दिया था, कि जान में जाना आती है, तीनचा बताती है कि हमें बचाने के लिए, टीम कल तो पहर तक ही पहुंचेगी, और वो ये नहीं चानते कि सारी टीम रिसर्च स्टेशन परी मुझूद है, उ कि उसे पहाड़ों में कुम हो जाने वाली कहानी पर यकीन नहीं था, कि चले जाते हैं, और बागी के लोगों ने दर्वाजी को चेसे बंदर लिया था, जिस लड़की को चीन ने काटा था, उसको भी होशा आ गया था, कभी ये सब उसकी टांग पर देखते हैं, जितर ची करेंगी, जो चीज इसकी टांग मी है, वो ही साब काट कर उसे बाहर निकान लेंगी, और उसे जला देंगी, ये ऐसा ही करते हैं, जिससे उस लड़की की जान बच जाती है, बाहर जैनिक को टेंचा जो मदद लेने गए थे, वो सोच रहे थी कि शायद हम लड़की को नहीं जिसको मचर ने काटा था, उसका चेहरा अजीब सा खौफनाग छालों से भर गया था, वो सबसे यही कह रहा था, कि प्लीज कोई तो मेरी मदद करो, कोई तो मुझे बचा लो, लेकिन तब ही उसकी छालों में से कीड़े बाहर आने लगते हैं, सब के सब तर गए थे, वो जिसको ये मार चुका था, जैनिक और टेंचा ने, पनी साथी की लाश को दीख लिया था, तभी जैनिक का साथी अपनी बंदूग दिखा कर उन्हें धमकाता है, कि खबरदार, इस बात के बारे में अगर तुमने किसी को भी बताया, जो टेंचा इसकी पास आती है, तो ये उस पर भी बंदूग से वार करता है, और जैनिक को मारने की कोशिश करता है, इसी उसमें गोली चल जाती है, और सारी गुफा रोशन हो गई थी, पर तभी गुफा से एक जीब सी, राक्शस मकडी और लोमडी बाहर आते हैं, और जैनिक की साथी को चीर फार करकर खा जाती जैनिक और टीचा पर जाता है, दोनों वहाँ से भागने की कोशिश करते हैं, जैनिक को तो लोमडी ने पकर लिया था, पर टीचा उसे पचा लेती है, वो लोमडी पर वार करके उसे मार देती है, फिर ये अपनी उस साथी किनाश के पास चाते हैं, जिसके पास फोन था, और मदद बुलाते हैं, सुभा भी हो चुकी थी, जब ये दूर से देखते हैं, तो स्टेशन पर से धुएं उट रहे थे, ये चल्दी से जाकर देखते हैं, तो वो लड़के भी मर चुकी थी, जिसको चीलने काड़ा था, थोड़ी तेर बाद इन्हे हेलिकॉप उस साथ लेकर जाना चाते हूं, जैसे ही ये हैनिकॉप्टर में बैठते हैं, तो ये एक और पहार को देखते हैं, जिस पर लान रंग की बर्फ थी, मतलब एक और खत्रा, इनको उस छोड़े बच्चे की आवास भी आती हैं, जिसको टेंचा साथ लाई थी, टेंचा और च पाएंगे सब, आज हम इस कहानी में देखेंगे, कहानी शुरू होती है, हमें बताया जाता है, पूरी दुनिया मोसम में बदलाओ की वच्चा से काफी परिशान है, साइटिस का ये मानना था, कि आने वाले दस सालों में सारी की सारी बर्फ पिकल जाएगी, और पहारों प उसके साथ बागी की तिन साथी और उसका एक डॉक था, जो सभी उस स्टेशन पर काम कर रहे थे, और मोसम के बारे में जाच परताल करनी आए थे, जैनिक ने रात को काफी नशा किया हुआ था, सुबह होते ही वो एक तेस वाज से जागता है, उसकी साथ ही उसे बुलाने जैनिक ना चाहते हुए भी बाहिर आता है, कभी उसको पता चुलता है कि इस स्टेशन से कुछ दूरी पर जो मोसम के बारे में पता करने वाली मशीन लगाई हुई है, वो खराब हो गई है, वो ठीक से काम भी नहीं कर रही, उस मशीन के पगार ये ठीक से काम भी नहीं कर रहे थे, इसलिए इन्हें उस मशीन को चलसी जुर्द ही करना होगा, जैनिक कुई ये सब की बाद मान देता है, जब ये बाहिर जाता है, तो बाहिर अपने ढॉरक को देखता है, जो अच्जीब तरीके से एक पहार को देख रहा था, येंसे उस टॉरक को उन पर फिली पह अभी फिल्हाल तो मेरे पीछे आओ जब ये जा रहे थी तभी जैनिक का डॉग भूंकते हुए अलग रास्ते पर चला जाता है जब ये दोनों भी उसका पीछा करते हैं वो रुक कर एक पहाड को देखते हैं जो लाल रंग की बर्फ की तैसे इंठका हुआ था वो इस जैनिक का साथी इस बर्फ का सेंपर नेता है ताके बाद में ये इस पर रिस सर्च इस पर चांच कर सके जैनिक को पासी कुफा से अजीब सी आवासे भी आती हैं लेकिन वो इस बात पर ध्यान नहीं देता और क्लाइमेट मिशीन का ट्रास्फॉर्मर ठीक करने लगता है औ बाहर जैनिक को अपने डॉग की रोने की आवास भी आ रही थी इसलिए ये जल्दबासे में चुप उठने लगता है तो इसका सर टक्रा जाता है इसका साथी भी पहार से गिर गया था जब ये जाकर देखते हैं तो इसका डॉग रो रहा था उधर है ये लॉम्री की लाश को भी देखते हैं पर इसके डॉग के जिसम पर भी अजीब सी चोट का निशान था गुफा की अंदर से और भी अजीब सी आवासे आ रही थी पर जैनिक उन पर कोई ध्यान नहीं देता और अपने डॉग को बाहर ले आता है ये वापिस से अपने स्टेशन पर आ आ गए थ चलो मैं और भी सेंबर लेकर उन पर रिसरच करना चाहती हूँ जैनिक कहता है रात को मैं बाहर नहीं जाओंगा इस वक्त तो कभी नहीं गुफा के पास फतर नाक लोज़ी फिर रही है उसकी साथ ही उससे कहते है जैनिक अब तुम ये पहانा कर रहे हो गुफा के पास कोई खत्रा नहीं है लेकिन ये फिर भी अगले दिन जाने का फैसला करते हैं इनका एक साथ ही कहता है दो दिन बाद प्राइम मिनिस्टर अपनी टीम के साथ आने वाली है तो हम में से कोई भी उन्हें उस लाल चटान के बारे में कुछ नहीं बताएगा जैने कहता है ये मेरा काम ह मुझे ये सब बताना होगा उधर प्राइम मिनिस्टर को देखते हैं जो कुछ रिपोर्टर्स के साथ आई हुई थी कि साथ जैनिक की पुरानी दोस्ट भी थी जिसका नाम टेंचा था पर जैनिक और इसके तर्म्यान में अब अलेदगी हो गई थी तेंचा भी पहले बहा पर जाएंगे और तस्वीरें लेंगे जैनिक को बहुत अच्छा लग रहा था कि बहुत वक्त के बाद वो टेंचा से मिलेगा पर जैनिक की टीम पर रिशान थी कि कहीं ये सारी बातें अपनी दोस्ट टेंचा को ना बता दे जैनिक जब बाहिर आता है तो उसे किसी की चल बोल रहा है शायद नशे में है पर जैनिक कहता है बहुत बड़ा खत्रा है मुझे ये बात मिनिस्टर को बताने होगी इसी बात पर जैनिक और उसके साथियों में लडाई हो जाती है उसका एक साथी समझाता है देखो ऐसा कुछ नहीं है तुभे गलस फहमी हुई है जाओ जाकर आराम करो जैनिक अपने डॉग को लेकर सोने चला जाता है सुबा को जैनिक टेंजा को भी फोन करके बताता है कि आगे मत जाना तुम्हारी जान को खत्रा हो सकता है पर वो भी इसकी बात नहीं मानती और अपनी टीम को आगे चाने का बोल दीती है फिर जैनिक अपनी उपर खोल चड़ाया हुआ था ये उसे देखकर डर जाता है और टांग मार कर पीछे करता है इन सब के दोरान मिनिस्टर भी अपनी टीम के साथ आगे बढ़ रही थी और ये खूब सूरच का रुकर तस्वीरे ने लगते हैं ये सब भी जैनी के इर में स्टेशन तक जा रहे तो वो हिलने लगता है जिससे सब डर गए थे उनकी साथ ही कहती है इसकी अंदर वो ही लाल बैक्टिरिया है जो उस पहार पर से मिला था वो बताती है ये अजीब केड़ा लॉंडी और मच्छर की डियने से मिलकर बना है और ही लाल बैक्टिरिया है जो जानरों की डियने स मिलकर अजीब सी क्रियेचर पैदा कर सकता है वो कहती है जब लान पेक्टिरिया जिस पहार पर था उसकी बर्फ जब पिखली होगी तो पानी में शामिल हुई होगी जिस पानी को लॉम्डी ने पिया होगा और मच्चर जिसको उसने खाया होगा इन दोनों के डियने से मिलकर ये केड़ा पैदा हुआ है जैनिक कहता है अगर इसी तरह का कोई और जानवर इनसान को काट ले तो क्या होगा वो बताती है अगर ऐसा हुआ तो इनसान का दिमाग भी जानवर की तरह हो जाएगा जिसके बाद जैनिक अपने कमरे में चाहता है और अपने डॉग को देखत बताती है वो जब जैनिक से बात कर रही थी तो अपने डॉक की रोने की आवास को भी सुनती है कहती है जैनिक अभी तो कुछ मत करना मैं आ रही हूँ हम मिलकर उसे बचालेंगे उदर चिस केमरामेन को मच्छर ने काटा था उसकी हानत भी खराब हो रही थी लेकिन वो पिच पर उसके बाओ पर बार बार वार कर रही थी। उधर स्टेशन पर जैनिक अपनी टीम से कहता है मैं इन सब के बारे में मिनिस्टर को बता दूँगा पर उसकी टीम के लोग उसे मना करते हैं। कहते हैं पागल मत बनो। इस लालवे केरिया वाली बात से लोग फजूर में टर हुआ था। जैनिक सोचता है हमारे बास बहुत बड़ा खत्रा आने वाला है। उधर टेंचा की टीम में कैमरा मैन को भी बोखार हो गया था। इसलिए पूरी टीम उधर ही रुखने का सोचती है। उस कैमरा मैन को मच्छर ने जहां पर काटा था वो हिस्सा सूच गया था भी के लोग उस खतरनाक चील को देखते हैं जो इनके इर्दगीर्थ चपकर लगा रही थी। ये सब उस चील को देखकर डर गए थी। मिनिस्टर का बोडी गार्ड उस चील को घुली मारने की कोशिश करता है। लेकिन चील अचानक से गाइब हो जाती है। सब समझते हैं स्टेशन पर ले आता है। ये जल्दी से उस लिड़की को लिटाकर उसका इलाज करते हैं जिसको चीलने काटा था। मगर टीजा की टीम के आधे लोग बाहिरी रह गए थी। टीजा जैनक से कहती है हमें जल्दी मदद बुलानी होगी तुम कॉल करो पर जैनक का साथ ही ब पर आम फोन के सिगनल नहीं आते हमें मदद के लिए सेटलाइट फोन ही चाहिए ये अब कुछ भी नहीं कर सकते थी तभी जैनक को अपने डॉग की आवास आती है ये बड़े ही धियान से देखने चाता है क्योंकि इसी ऐसा लग रहा था कि उसके अंदर से भी कोई सा क्रियेचर निकला होगा इदन स्टेशन पर टेंचा जैनक के साथी से पूछती है सच सच बताओ तुम हम लोगों से क्या चुपा रहे हो बाहिर जैनक के दो साथी मौसम के बारे में पता करने वाली मेशीन तक पहुंच गए थे पर वहां पहुंच कर इन्हें पता चलता वो क्रियेचर अच्छानक से उसके मूँ पर चिपक जाता है जब यह उसको खुद से चुटवाने की कोशिश करती है तो इसका साथी एक पत्थर उटाकर उसकी सर पर मारता है वो केडा क्रियेचर तो दूर चला गया था पर जैनक के साथी ने अपनी दूसरी साथी को मार इधर स्टेशन में टीनचा को भी लाल बेक्टिरिया वाले जानवर का पता चल जाता है वो बहुत गुसा होती है कहती है इतने बड़े खत्रे के बारे में उन्हें क्यों नहीं बताया जब ये जैनिक के पास जाती है तो अपने डॉक को देखती है कि इतनी बड़े बात इन लोकों ने इन से क्यों छुपाई वो जैनिक के साथी की पिटाई करने लगती है पर जब जैनिक अपने बागी के साथी को ढूडने जा रहा था जो दूसरे स्टेशन पर गई थे अचानक से वो ही साथी आ जाता है जिसको जैनिक ढूडने जा रहा था वो स्टेशन पर आ गया था और इसने अपनी दोस्त को भी मार दिया था वो आकर कहता है चल्दी से दर्वासा बंद कर लो क्योंकि मेरे पीछी एक बकरी है जो क्रियेचर में बतन कर लोई है तुम्हारे पास फोन था वो यहाँ पर सबसे चूट बोलता है कहता है कि वो तो ना जाने कहा पहालों में गुम हो गई और उसे के पास ही फोन था इतने में क्रियेचर बकरी तुपारा से दर्वासा तोड़ने की कोशिश करती है वो कोई आम बकरी नहीं थी वो एक खौफ नाक राक्ष साकतवर बकरी बन चुकी थी जो पूरे स्टेशन को सोर सोर से हिला रही थी एतमिंट के लिए खामोशी हो जाती है सब कुछ रुप गया था परचानक से वो दर्वासा तोड़कर अंदर आने की कोशिश करती है उसके साथ चील भी थी लेकिन चैनिक अकेले ही उन्हें अंदर आने से रोक रहा था मिनिस्टर आगे आती है और ड्रिल मशीन से उस बकरी के सर में सुराह करती है सब पहादूर मिनिस्टर को देख रहे थी उसने बकरी को मार दिया था कि जान में जान आती है तीनचा बताती है कि हमें बचाने के लिए टेम कल तो पहर तक ही पहुंचेगी पर वो ये नहीं चानते कि सारी टेम रिसर्च स्टेशन पर ही मुझूद है उदर जिस लड़की को चीन ने काटा था उसकी हालत भी खराब हो रही थी टेनचा और जैने की वैसला करते हैं कि वो मदद के लिए फॉन को नेने चाहेंगी और अपनी उस साथी को भी ढूटेंगी जो पहाड़ों में गुम हो गई है जैनिक अपने उसी साथी को साथ लेता है क्योंकि उसे पहाड़ों में गुम हो जाने वाली कहानी पर यकीन नहीं था ये चले जाते हैं और बागी के लोगों ने दर्वाजी को चीन ने काटा था उसको भी होश आग गया था कभी ये सब उसकी टांग पर देखते हैं जितर चीन ने काटा था ऐसा लग रहा था कि उसके अंदर कोई चीज चल रही हो जैनिक का साथी कहता है जो यहाँ पर रुका हुआ था इसको देखकर ऐसा लग रहा है कि कोई नया जानवर बैदा होने वाला है सभी लोग खपड़ा जाते हैं और बाहर जाने लगते हैं मिनिस्टर कहती है हम इस लड़की का आप्रेशन करेंगी जो चीज इसकी टांग मी है वो ही साथ काट कर उसे बाहर निकान लेंगी और उसे जला देंगी ये ऐसा ही करते हैं जिससे उस लड़की की जान बच जाती है बाहर जैनिक को टेंचा जो मदद लेने गए थे वो सोच रहे थी कि शायद हम लड़की को नहीं बचा पाएंगी यहां से जैनिक कर साथ ही भागने की कोशिश करता है पर जैनिक उसे बंदूख दिखा कर रोक लेता है कहता है रोक जाओ तुम ऐसे नहीं जा सकते उदर स्टेशन पर सब लोग शान थे कि उन्होंने लड़के की चान बचा ली तभी कोई सोर सोर से दर्वाजा बचाने लगता है जब एक आत्मी दर्वाजा खोलता है तो दर्वासे पर वो ही कैमरामेन था जिसको मच्चर ने काटा था उसका चेरा अजीब सा खौफनाग चालों से भर गया था वो सबसे यही कह रहा था कि प्लीज कोई तो मेरी मदद करो कोई तो मुझे बचा लो लेकिन तब ही उसके चालों में से कीड़े बाहिर आने लगते हैं सब के सब तर गए थे वो पिचारा डर कर आग पर किर जाता है जिससे उसके पूरे जिसमें आग लग गई थी और बाहिर भाग जाता है मिनिस्टर पी चलती से दिरवासे को बन कर लेती है बाहिर जैनिक और टेंचा स्टेशन पर पहुँच गए थे जब तेंचा इसके पास आती है तो ये उस पर भी बंदूग से वार करता है और जैनिक को मारने की कोशिश करता है इसी उसमें गोली चल जाती है और सारी गुफा रोशन हो गई थी पर तब ही गुफा से एक जीब सी राक्षस मकडी और लोमडी बाहर आते हैं और जैनिक के सा उसमें पर जाती है जिसके पास सैटलाइट फोन था और मदद बुलाते हैं सुबह भी हो चुकी थी जब ये दूर से देखते हैं तो स्टेशन पर से दूएं उट रहे थे ये चल्दी से जाकर देखते हैं तो वो लड़के भी मर चुकी थी जिसको चीलने काड़ा था उस बच्चे को मारने वाला था पर टेंचा उसको रोखती है कहती है मैं इसको साथ लेकर जाना चाहती हूँ जैसे ही ये हैलिकॉप्टर में बैठते हैं तो ये एक और पहार को देखते हैं जिस पर लान रंग की वर्फ थी मतलब एक और खत्रा इनको उस छोड़े बच्चे की आवास भी आती है जिसको टेंचा साथ लाई थी टेंचा और चैनिक दोनों एक दूसरे की तरफ देखते हैं इनको आने वाले खत्रे का पता चल गया था जो खुद ये अपने साथ ला रहे थे और इसी के साथ इस फिल्म की कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है ये कहानी एक ऐसे खत्रनाग पहार की है जिसमें बदलाओ की वज़ा से इनसानी नहीं बल्कि जनवर भी खत्रे में है तो क्या होगा आगी कैसी बचपाएंगे सब आज हम इस कहानी में देखेंगे कहानी शुरू होती है हमें बताया जाता है पूरी दुनिया मोसम में बदलाओ की वज़ा से काफी परिशान है साइटिस का ये मानना था कि आने वाले 10 सालों में सारी की सारी बर्फ पिकल जाएगी और पहाडों पर बर्फ की तैबी पिकल कर तूट जाएगी इससे है बहुत नुकसान होगा जिसके जिमेदार इनसान खुद होंगे इसके बाद 300 मिटर की उन्चाई पर एक क्लाइमिट स्टेशन को देखते हैं वहाँ पर कुछ साइटिस्ट मौसम के बारे में ही पता करने आए हुए थी इनमें एक साइटिस्ट जैनिक था उसके साथ बागी की तीन साथी और उसका एक डॉक था जो सबी उस स्टेशन पर काम कर रहे थी और मौसम के बारे में जाच परताल करने आए थी जैनिक ने रात को काफी नशा किया हुआ था सुबा होते ही वो एक तेज वाद से जाकता है उसकी साथ ही उसे बुलाने आए थी जैनिक ना चाहते हुए भी बाहिर आता है कभी उसको पता चुलता है कि इस स्टेशन से कुछ दूरी पर जो मौसम के बारे में पता करने वाली मशीन लगाई हुई है वो खराब हो गई है वो ठीक से काम भी नहीं कर रही उस मशीन के पगैर ये ठीक से काम भी नहीं कर पा रहे थी इसलिए इन्हें उस मशीन को चल से जुर्ड ही करना होगा जैनिक कोई उस मशीन को ठीक करने जाना था इसलिए ये सब की बात मान लेता है जब ये बाहर जाता है तो बाहर अपने डॉब को दीखता है जो अच्जीब तरीके से एक पहाड को दीख रहा था जब ये जा रहे थी तब ये जैनिक का डॉग भूंकते हुए अलग रास्ते पर चला जाता है जब ये दोनों भी उसका पीछा करते हैं वो रुक गर एक पहाड को देखते हैं जो लाल रंगी बर्फ की तैसे इंठका हुआ था वो इस बर्फ को देखकर हैरान भी थे और खुश भी इसलिए यहाँ पर जैनिक का साथी इस बर्फ का सेमपन लेता है ताके बाद में ये इस पर इस सर्च इस पर चांच कर सके जैनिक को पासी गुफा से अजीब सी आवासे भी आती हैं लेकिन वो इस बात पर ध्यान नहीं देता और क्लाइमेट मिशीन का ट्रास्फॉर्मर ठी करने लगता है और उसका डॉग उस आवास का पीछा करता हुआ गुफा तक चला जाता है वही पर पत्थरों के पास एक लॉमली थी जो अजीब से सांस ले रही थी उसके पेट में कुछ फिल भी रहा था अचानक से उस लॉमली का पेट फट चाता है बाहर जैनिक को अपने डॉग की रोने की आवास भी आ रही थी इसलिए ये जंदबासे में चुप उटने लगता है तो इसका सर टक्रा जाता पहार से गिर गया था जब ये चाकर देखते हैं तो इसका डॉग रो रहा था उधर है ये लॉमली की लाश को भी देखते हैं और इसके डॉग के जिसम पर भी अजीब सी चोट का निशान था गुफ़ा की अंदर से और भी ऑजीब सी आवासे आ रही थी पर जैनिक उनपर कोई ध्यान नहीं देता और अपने डॉग को बाहर ले आता है ये वापिस से अपने स्टेशन पर आ गए थी जैनिक का साथी वो बर्फ का सेंपल अपनी दूसरी साथी को देता है जो अपने साथ लाया था इनकी साथी उसे चेक करती है कहती है ये अचीब चीज़ है कोई अची पैक्टिरिया जो इंसान या फिर चानरों से मिलकर अचीब सी क्रियेचर पैदा कर रही है वो जैनिक से कहती है जहां से तुमें ये सेंपल मिला है तो मुझे उस ग्लेशियर पर लेकर चलो मैं और भी सेंपल लेकर उन पर रिसर्च करना चाती हूँ जैनिक कहता है रात को मैं बाहर नहीं जाओंगा इस वक्त तो कभी नहीं गुफा के पास ये खतर नाक लोमरी फिर रही है उसके साथ ही उसे कहते है जैनिक अब तुम ये बहाना कर रहे हो गुफा के पास कोई खतरा नहीं है लेकिन ये फिर भी अगले दिन जाने का वैसला करते है इनका एक साथ ही कहता है दो दिन बाद प्राइम मिनिस्टर अपनी टीम के साथ आने वाली है तो हम में से कोई भी उन्हें उस लाल चटान के बारे में कुछ सही बताएगा जैनिक कहता है ये मेरा काम है मुझे ये सब बताना होगा उदर प्राइम मिनिस्टर को देखते हैं जो कुछ रिपोर्टर्स के साथ आई हुई थी के साथ जैनिक की पुरानी दोस भी थी जिसका नाम टेंचा था पर जैनिक और इसके तर्मियान में अब अलेदगी हो गई थी जैनिक भी पहले बहारों पर ही काम किया करती थी इधर स्क्रेशन पर जैनिक के साथ ही उसे समझा रहे थे कि तुम मिनिस्टर की टीम को कुछ भी लिपताओगे क्योंकि ये सिर्फ उनका एक ट्रिप की तरह है वो बिला वज़ा ही डर जाएंगे इसलिए जैनिक का साथी उसे नशेकी दवाबी दे दे देता है ताकि ये किसी को कुछ भी न बता पाए जैनिक को टेंचा का फोन आता है वो बताती है कल सुबा हम मिनिस्टर के साथ पहारो पर जाएंगे और तस्वीरे लेंगे जैनिक को बहुत अच्छा लग रहा था कि बहुत वक्त के बाद वो टेंचा से मिलेगा पर जैनिक की टीम परिशान थी कि कहीं ये सारी बातें अपनी दोस्वीरेंचा को ना बता दे जैनिक जब बाहिर आता है तो उसे किसी की चलने की आवाज महसूस होती है ये फॉरन से अपनी साथियों को बढाता है वो चीस जैनिक पर हमला कर रही थी जब उसके साथ ही बाहिर आते हैं जैनिक सबसे कहता है चूप जाओ मुझे ये बात मिनिस्टर को बतानी होगी इसी बात पर जैनिक और उसके साथियों में लडाई हो जाती है उसका एक साथी समझाता है देखो ऐसा कुछ नहीं है तुपे गलत फहमी हुई है जाओ जाकर आराम करो जैनिक अपने डॉक को लेकर सोने चला जाता है सुपा को जैनिक टेंजा को भी फोन करके बताता है कि आगे मत जाना तुम्हारी चान को खत्रा हो सकता है पर वो भी इसकी बात नहीं मानती और अपनी टीम को आगे चाने का बोल देती है फिर चैनिक अपनी साथी को उसी पहार के पास लेकर जाता है जब ये जाकर देखते हैं तो जो उस पहार पर लाल रंग का बेक्टेरिया था वो खतम हो गया था फिर भी चैनिक के साथी थोड़ा सा सेंपल ले लेती है जैनिक बासी अजीब सी एक किड़ी को दीता है जिसने अपने उपर खोल चड़ाया हुआ था ये उसी देख कर डर जाता है और टांग मार कर पीछे करता है इन सब के दोरान मिनिस्टर भी अपनी टीम के साथ आगे बढ़ रही थी और ये खुब सूरज का रुकर तस्वीरें ने लगते हैं ये सब भी जैनिक के इन स्टेशन तक जा रहे थी देंचा मोसम में बदलाव का मिनिस्टर को बताती है खर ये सब भी वहाँ पर तस्वीरें ने रहे थी इसी दोरान इनके एक कैमरा मैन को मच्छर काट लेता है जब ये उसे मारता है तो उस मच्छर में अचीब सा लाल बैक्टिरिया था उदर स्टेशन पर जिब जैनि और उसकी साथी अचीब सी कीड़े पर रिसर्च कर रहे थी तो वो हिलने लगता है जिससे सब डर गए थे उनकी साथी कहती है इसकी अंदर वो ही लाल बैक्टिरिया है जो उस पहार पर से मिला था वो बताती है ये अचीब कीड़ा लॉंडी और मच्छर की डीने से मिलकर बना है जैनिक कहता है अगर इसी तरहां का कोई और चानवर इंसान को काट ले तो क्या होगा वो बताती है अगर ऐसा हुआ तो इनसान का दिमाग भी चानवर की तरह हो जाएगा जिसके बाद जैनिक अपने कमरे में चाता है और अपने डॉक को देखता है उसी समझ आ गई थी कि उसके डॉक के बेट में भी कोई क्रियेचर है जो आइस्ता आइस्ता बड़ा हो रहा है जैनि एक बार फिर टेंचा को फॉन करता है कहता है कि अभी तुम जिस रास्ते से आ रहे हो उथर लाल बैक्टिरिया वाली चैनरों का खत्रा हो सकता है तुम्हें दूसरे रास्ते से आना चाहिए एंचा अपनी टीम को बताती है वो जब जैनिक से बात कर रही थी तो अपने डॉक की रोने की आवास को भी सुनती है कहती है जैनिक अभी तुम कुछ मत करना मैं आ रही हूँ हम मिलकर उसे बचा लेंगे उदर चिस कैमरा मैन को मच्छर ने काटा था उसकी हानद भी खराब हो रही थी लेकिन वो पिचारा सोचता है शायद उसके साथ इस अप थकावट से हो रहा है तब ही यहाँ पर हमें एक लड़की को भागते हुए देखते हैं जिसका पीचा लाल बैक्टेरिया वाली चील कर रही थी उस लड़की का पाउ पत्थर से टक्रा जाता है वो गिर जाती है और वो खतरनाग चील उसके पाउ पर बार बार वार कर रही थी उदर स्टेशन पर जैनिक अपनी टीम से कहता है मैं इन सब के पारे में मिनिस्टर को बता दूँगा पर उसकी टीम के लोग उसे मना करते हैं कहते हैं पागल मत बनो इस लाल बैक्टेरिया वाली बात से लोग फजूर में टर जाएंगे और ड्रामा बनेगा हम इस पर रिसर्च करके कोई न कोई हल निकाल लेंगे और देखो फिर हम मश्रूर भी हो जाएंगे पर वो उनकी किसी बात पर यकीन नहीं करता कहता है अगर हिम्मत है तो मुझे रोक कर दिखाओ जैनिक अब जा चुका था वो रास्ते में देखता है कि एक बक्री का बेट फटा हुआ था जैनिक सोचता है हमारे बास बहुत बड़ा खत्रा आने वाला है उदर टेंचा की टीम में कैमरा मैन को भी पोहार हो गया था इसलिए पूरी टीम उदर ही रुखने का सोचती है उस कैमरा मैन को मच्छर ने जहाँ पर काटा था वो हिस्सा सूच गया था और उधर बस भी पढ़ने लगी थी देंचा सबसे कहती है कि नहीं हमें रुखना नहीं है हमी जल्दी स्टेशन पर जाना होगा और चलने का बोलती है तभी वो लड़की भागती हुई इनके पास आती है जिसको चील ने काटा था वो आकर इके पास किर्च आती है और कुछ भी बोल नहीं पाती तभी के लोग उस खतरनाक चील को देखते हैं जो इनके इर्दगीर तिच्चपकर लगा रही थी ये सब उस चील को देखकर डर गए थी मिनिस्टर का बोडी गार उस चील को घोली मारने की कोशिश करता है लेकिन चील अच्चानक सी गाइब हो जाती है सब समझते हैं कि वो जा चुकी है पर ऐसा नहीं था वो अच्चानक से आकर बोडी कार्ट पर हमला कर देती है और उसे मार देती है कैमरा मैन भी इसको मच्चर ने काटा था डर कर यहां से भाग जाता है लेकिन अपितर जैनक पर आ गया था जो सब को पचा कर स्टेशन पर ले आता है यह जल्दी से उस लिड़की को लिटा कर उसका इलाज करते है जिसको चीन ने काटा था मगर टीजा के टीम के आधे लोग बाहिरी रह गए थी टीजा जैनक से कहती है हमें जल्दी मदद बुलानी होगी तुम कॉल करो पर जैनक का साथ ही बताता है कि हमारे दो साथी उन फॉन को लेकर साथ ले गए है जो दूसरे स्टेशिट पर गए है और वो कर सुबह तक वापिस आएंगी इस बात पर जैनक को बहुत कुसाता है वो अपने साथी को मारता है कहता है तुम हारी बचा से हम बहुत बड़े मुसीबत में फस गए है मिनिस्टर यहाँ पर कहती है कि आप मेरा फॉन इस्तमाल कर सकते है लेकिन यह उन से कहते है कि इतने उन्चाइबर आम फॉन के सिगनल नहीं आते हमें मदद के लिए सेटलाइट फॉन ही चाहिए यह अब कुछ भी नहीं कर सकते थी तभी जैनिक को अपने डॉक की आवास आती है यह बड़े ही धियान से देखने चाता है क्योंकि इसी ऐसा लग रहा था कि अंदर जाने के चाबी तो दोनों के पास नहीं थी यह दोनों एक दूसरे से छगड़ा कर रहे थी पर तभी इन में से एक साथी ताले को ही तोड़ देता है जब यह अंदर चाते हैं तो जैनिक की वो साथी जो उस कीड़े बर सर्च कर रही थी वो उसको अपनी साथ डपे में बंद करके लाई थी जब यह उसे खोलते हैं वो करियेचर अचानक से उसके मूँ पर चिपक जाता है जब यह उसको खुद से चुटवाने की कोशिश करती है तो इसका साथी एक पत्थर उटाकर उसकी सर पर मारता है वो कीडा करियेचर तो दूर चला गया था पर चैनक के साथी ने अपनी दूसरी साथी को मार दिया था इधर स्टेशन में टींचा को भी लाल बैक्तिरिया वाले जानवर का पता चल जाता है वो बहुत गुसा होती है कहती है इतने बड़े खत्रे के बारे में उन्हें क्यों नहीं बताया जब ये जैनक के पास जाती है तो अपने डॉक को देखती है जैनक उसको अपने डॉक का पेट तिखाता है जिसमे कोई चीज़ चल रही थी वो जैनक को एक injection देख्शन देती है पर जब जैनिक अपने बागी के साथियों को ढूणने जा रहा था जो दूसरे स्टेशन पर गई थे अच्छानक से वो ही साथिया जाता है जिसको जैनिक ढूणने जा रहा था वो स्टेशन पर आ गया था और इसने अपनी दोस्त को भी मार दिया था वो आकर कहता है चल्दी दूसरी साथी का पोछता है जो इसके साथ गई थी वो इससे पोछता है कि वो कहाँ पर है तुम्हारे पास फॉन था वो यहाँ पर सबसे छूट बोलता है कहता है कि वो तो ना जाने कहाँ पहाड़ों में गुम हो गई और उसे के पास ही फॉन था इतने में क्रियेचर बकरी दूबारा से दर्वासा तोड़ने की कोशिश करती है वो कोई आम बकरी नहीं थी वो एक खौफ नाक राक्षे साकतवर बकरी बन चुकी थी जो पूरे स्टेशन को सोर सोर से हिला रही थी एक मिंट के लिए खामोशी हो जाती है सब कुछ रुप गया था परचानक से वो तर्वासा दोड़कर अंदर आने की कोशिश करती है उसके साथ चील भी थी लेकिन चैनिक अकेले ही उन्हें अंदर आने से रोक रहा था मिनिस्टर आगे आती है और ड्रिल मिशीन से उस बकरी के सर में सुराह कर देती है सब पहादूर मिनिस्टर को देख रहे थी उसने बकरी को मार दिया था कि जान में जाना आती है तेंचा बताती है कि हमें बचाने के लिए टेम कल तो पहर तक ही पहुंचेगी पर वो ये नहीं चानते कि सारी टेम रिसर्च स्टेशन परी मुझूद है उदर जिस लड़की को चीनने काटा था उसकी हालत भी खराब हो रही थी टेंचा और जैने की वैसला करते हैं कि वो मदद के लिए फॉन को लेने चाहेंगी और अपनी उस साथी को भी ढूटेंगी जो पहाडों में गुप हो गई है जैनिक अपने उसी साथी को साथ दे लेता है क्योंकि उसे पहाडों में गुप हो जाने वाली कहाणी पर यकीन नहीं था कि चले जाते हैं और बागी के लोगों ने दर्वासे को चिसे से बंदर लिया था जिस लड़के को चीन ने काटा था उसको भी होशांग दिया था कभी ये सब उसकी टांग पर देखते हैं जिदर चीन ने काटा था ऐसा लग रहा था कि उसके अंदर कोई चीज चल रही हो जैनिक का साथ ही कहता है जो यहाँ पर रुका हुआ था इसको देखकर ऐसा लग रहा है कि कोई नया जानवर पैदा होने वाला है सभी लोग खपरा जाते हैं और बाहर जाने लगते हैं मिनिस्टर कहती है हम इस लड़की का आप्रेशन करेंगी जो चीज इसकी टांग मी है वो ही साथ काट कर उसे बाहर निकान लेंगी और उसे जला देंगी ये ऐसा ही करते हैं जिससे उस लड़की की जान बच जाती है बाहर जैनिक को टेंचा जो मदद लेने गए थे वो सोच रहे थे कि शायद हम लड़की को नहीं बचा बाएंगी यहां से जैनिक का साथ ही भागने की कोशिश करता है पर जैनिक उसे बंदूख दिखा कर रोक लेता है कहता है रोक जाओ तो मैसे नहीं जा सकते उदर स्टेशन पर सब लोग शान थे कि उन्होंने लड़के की चान बचा ली तब ही कोई सोर सोर से दरवाजा बचाने लगता है जब एक आत्मी दरवाजा खोलता है तो दरवासे पर वो ही कैमरामेन था जिसको मच्चर ने काटा था उसका चेरा अचीब सा खौफनाग चालों से भर गया था वो सबसे यही कह रहा था कि प्लीज कोई तो मेरी मदद करो कोई तो मुझे बचा लो लेकिन तब ही उसके चालों में से कीड़े बाहिर आने लगते हैं सब के सब तर गए थे वो पिचारा डर कर आग पर किर जाता है जिससे उसके पूरे जिसमें आग लग गई थी और बाहिर भाग जाता है मिनिस्टर भी चलती से दिर्वाजे को बंद कर लेती है बाहिर जैनिक और टेंचा स्टेशन पर पहुँच गए थी जहाँ पर जैनिक का साथी इसी उसमें गोली चल जाती है और सारी गुफा रोशन हो गई थी पर तब ही गुफा से एक जीब सी राक्षस मकडी और लोमडी बाहिर आते हैं और जैनिक के साथी को चीर फाड़ करकर खा जाती है जिब उन जैनिक और टेंचा पर जाता है सुभा भी खोच चुकी थी जब ये दूर से देखते हैं तो स्टेशन पर से दूएं उट रहे थे ये चल्दी से जाकर देखते हैं तो वो लड़की भी मर चुकी थी जिसको चीलने काड़ा था थोड़ी तेर बाद इन्हें हेलिकॉप्टर की आवास पिया जाती है जब ये बाहर जाकर देखते हैं तो बाहर इनकी मदद के लिए लिडोग आ गए थे जाने से पहले टेंचा जैनिक की कमरे में जाती है जहाँ पर इनके डॉग ने एक बच्चे को पैदा किया था ये बच्चा भी याल बैक्टिरिया की बच्चा से पैदा हुआ है जैनिक उस बच्चे को मारने वाला था पर इन्चा उसको रोखती है कहती है मैं इसको साथ लेकर जाना चाती हूँ जैसे ही ये हैनिकॉप्टर में बैठते हैं तो ये एक और पहार को देखते हैं जिस पर लान रंग की बर्फ थी मतलब एक और खत्रा इनको उस छोड़े बच्चे की आवास भी आती हैं जिसको टेंचा साथ लाई थी टेंचा और चैनिक दोनों एक दूसरे की तरफ देखते ह इनको आने वाले खत्रे का पता चल गया था जो फूद ये अपने साथ ला रहे थे और इसी के साथ इस फिल्म की कहानी यहीं पर खत्म हो जाती हैं ये कहानी एक ऐसे खत्रनाग पहार की है जिसमें बदलाओ की वचा से इंसानी नहीं बल्कि जन्वर भी खत्रे में हैं तो पहाड़ों पर बर्फ की तैब भी पिकल कर तूट जाएगी इससे ही बहुत नुकसान होगा जिसके जिमेदार इनसान खुद होंगे इसके बाद 1300 मिटर की उन्चाई पर एक क्लाइमिट स्टेशन को दीखते हैं वहाँ पर कुछ साइटिस्ट मौसम के बारे में ही पता करन नहीं आए थी जैनिक ना चाहते हुए भी बाहिर आता है कभी उसको पता चुलता है कि इस स्टेशन से कुछ दूरी पर जो मौसम के बारे में पता करने वाली मशीन लगाई हुई है वो खराब हो गई है वो ठीक से काम भी नहीं कर पा रहे थी इसलिए इन्हें उस मशीन को चलसी जुर्ड ही करना होगा जैनिक कोई उस मशीन को ठीक करने जाना था इसलिए ये सब की बात मान लेता है जब ये बाहर चाता है तो बाहर अपने डॉग को दीखता है जो अचीब तरीके से एक पहाड को देख रहा था जैसी उस डॉग को उन पर फीले पहाडों पर कु जा रहे थी तभी जैनिक का डॉग भूंकते हुए अलग रास्ते पर चला जाता है जब ये दोनों भी उसका पीछा करते हैं वो रुक कर एक पहाड को देखते हैं जो लाल रंग की बर्फ की तैसे इंठका हुआ था वो इस बर्फ को देकर हैरान भी थे और खुश भी इसल अबास का पीछा करता हुआ गुफा तक चला जाता है वही पर पत्थरों के पास एक लॉम्री थी जो अजीब से सांस ले रही थी उसके बेट में कुछ लिल भी रहा था अचानक से उस लॉम्री का पेट भट जाता है बाहर जैनिक को अपने डॉग की रोने की आवास भी आ गुफा की अंदर से और भी अजीब सी आवासे आ रही थी पर जैनिक उन पर कोई ध्यान नहीं देता और अपने डॉग को बाहर ले आता है ये वापिस से अपने स्टेशन पर आ गए थी जैनिक का साथी वो बर्फ का सेंपल अपनी दूसरी साथी को देता है जो अपने करच करना चाहती हूँ जैनिक कहता है रात को मैं बाहर नहीं जाओंगा इस वक्त तो कभी नहीं गुफा के पास एक खतर नाख लोमरी फिर रही है उसके साथ ही उससे कहते है जैनिक अब तुम ये बहाना कर रहे हो गुफा के पास कोई खतरा नहीं है लेकिन ये फिर भी अ आई हुई थी के साथ जैनिक की पुरानी दोस्ट भी थी जिसका नाम टेंजा था पर जैनिक और इसके तर्म्यान में अब अलेदगी हो गई थी देंजा भी पहले बहारों पर ही काम किया करती थी इधर स्टेशन पर जैनिक के साथ ही उसे समझा रहे थे कि तुम मिनिस्टर के साथ पहारों पर जाएंगे और तस्वीरें लेंगे जैनिक को बहुत अच्छा लग रहा था कि बहुत वक्त के बाद वो टेंजा से मिलेगा पर जैनिक की टीम पर रिशान थी कि कहीं ये सारी बातें अपनी दोस्ट टेंजा को ना बता दे जैनिक जब बाही राता है तो कोई भी जैनिक की बात पर यकीन नहीं करता उटको लग रहा था जो कुछ भी जैनिक बोल रहा है शायद नशे में है पर जैनिक कहता है बहुत बड़ा खड़ा है मगे ये बात मीनिस्टर को बताने होगी इसी बात पर जैनिक और उसके साथियों में लड़ाई हो जाती है देखो ऐसा कुछ नहीं है तुम्हें गलस फहमी हुई है जाओ जाकर आराम करो जैनिक अपने डॉग को लेकर सोने चला जाता है सुबा को जैनिक टेंजा को भी फोन करके बताता है कि आगे मत जाना तुम्हारी जान को खत्रा हो सकता है पर वो भी इसकी बात नहीं मानती और अपनी टीम को आके चानिक का बोल देती है फिर चैनिक अपनी साथी को उसी पहार के पास लेकर जाता है जब ये जाकर देखते हैं तो जो उस पहार पर लाल रंग का बेक्टेरिया था वो हतम हो गया था फिर भी चैनिक की साथी थोड़ा सा सेंपल ले लेती है चैनिक पास अजीब सी एक किड़ी को देखता है जिसने अपने ऊपर खोल चड़ाया हुआ था ये उसी देखकर डर जाता है और टांग मार कर पीछे करता है इन सब के दोरान मिनिस्टर भी अपनी टीम के साथ आगे बढ़ रही थी और ये खूब सूरच का रुकर तस्वीरें लेने लग तो वो हिलने लगता है जिससे सब डर गए थे उनकी साथ ही कहती है इसकी अंदर वो ही लाल बैक्टिरिया है जो उस पहार पर से मिला था वो बताती है ये अजीब केड़ा लॉंडी और मच्छर की डीने से मिलकर बना है और ही लाल बैक्टिरिया है जो जानरों की डीने से म पिलकर ये केड़ा पैदा हुआ है जैनिक कहता है अगर इसी तरह का कोई और जानवर इनसान को काट ले तो क्या होगा वो बताती है अगर ऐसा हुआ तो इनसान का दिमाग भी जानवर की तरह हो जाएगा किसके बाद जैनिक अपने कमरे में चाता है और अपने डॉग को पाइए जैनिक अपने टीम को बताती है वो जिब जैनिक से बात कर रही थी तो अपने डॉग की रोने की आवास को भी सुनती है कहती है जैनिक अभी तुम कुछ मत करना मैं आ रही हूं हम मिलकर उसे बचा लेंगे उदर चिस कैमरामेन को मच्छर ने काटा था उसकी हानत भी खराब हो रही थी लेकिन वो पिचारा सोचता है शायद उसके साथ इसब थकावर्ट से हो रहा है तब यहां पर हम एक लड़की को भागते हुए देखते हैं जिसका पीछा लाल बैक्टेरिया वाली चील कर रही थी उस लड़की का बाउ पत्थर से टक्रा जाता है वो ग लेंगे और देखो फिर हम मशूर भी हो जाएंगे पर वो उनकी किसी बात पर यकीन नहीं करता कहता है अगर हिम्मत है तो मुझे रोक कर दिखाओ जैनिक अब जा चुका था वो रास्ते में देखता है कि एक बकरी का पेट फटा हुआ था जैनिक सोचता है हमारे बास हमें रुखना नहीं है हमें जल्दी स्टेशन पर जाना होगा और चलने का बोलती है तभी वो लड़की भागती हुई इनके पास आती है जिसको चील ने काटा था वो आकर इके पास खिर चाती है और कुछ भी बोल नहीं पाती तभी के लोग उस खतरनाक चील को देखते है जो इनके इर्दगेर्थ चपकर लगा रही थी ये सब उस चील को देखकर डर गए थी मिनिस्टर का बोडी गार्ड उस चील को गोली मारने के कोशिश करता है लेकिन चील अचानक सी गाइब हो जाती है सब समझते हैं कि वो जा चुकी है पर ऐसा नहीं था वो अचानक से आ उसका इलाज करते हैं जिसको चील ने काटा था मगर टीचा की टीम के आधे लोग बाहिरी रह गए थी तीचा जैनक से कहती है हमें जल्दी मदद बुलानी होगी तुम कॉल करो पर जैनक का साथ ही बताता है कि हमारे तो साथी उन फौन को लेकर साथ ले गए हैं जो दूसर पर आम फोन के सिगनल नहीं आते हमें मदद के लिए सेटलाइट फोन ही चाहिए ये अब कुछ भी नहीं कर सकते थी तभी जैनक को अपने डॉग की आवास आती है ये बड़े ही धियान से देखने चाता है क्योंकि इसे ऐसा लग रहा था कि उसके अंदर से भी कोई सा क्रियेचर निकला होगा इदन स्टेशन पर टेंचा जैनक के साथी से पूछती है सच सच बताओ तुम हम लोगों से क्या छपा रहे हो बाहिर जैनक के दो साथी मौसम के बारे में पता करने वाली मेशीन तक पहुंच गये थे पर वहां पहुंच कर इन्हें पता चलता है कि अंदर जाने के चाबी तो दोनों के पास नहीं थी ये दोनों एक दूसरे से छगड़ा कर रहे थे पर तभी इनमें से एक साथी ताले को ही तोड़ देता है जब ये अंदर चाते हैं तो जैनक की वो साथी जो उस कीड़े पर सरच कर रही थी वो उसको अपनी सार डपे म बंद करके लाई थी, जब ये उसे खोलते हैं, वो करियेचर अचानक से, उसके मुँपर चिपक जाता है, जब ये उसको खुद से चुटवाने की कोशिश करती है, तो इसका साथी एक पत्थर उटाकर उसके सर पर मारता है, वो कीडा करियेचर तो दूर चला गया था, पर ज को देखती है, जैनिक उसको अपने डॉक का पेट दिखाता है, जिसमें कोई चीज चल रही थी, वो जैनिक को एक इंजेक्शन देती है, कहती है इसका यही हंट है, पर जैनिक अपने डॉक को खतम करना चाता था, क्योंकि उसकी टगलेफ वो और नहीं देख सकता था, स्ट को जैनिक ठूडने जा रहा था, वो स्टेशन पर आ गया था, और इसने अपनी दोस्त को भी मार दिया था, वो आकर कहता है, चल्दी से दिर्वासा बंद कर लो, क्योंकि मेरे पीछी एक बकरी है, जो क्रियेचर में बतन गई है, और मच्छर पी, दोनों मेरे पीछी आ रह कहता है, कहता है, कि वो तो ना जाने, कहा पहाड़ों में गुम हो गई, और उसे के पास ही फोन था, इतने में क्रियेचर बकरी, दूपारा से दर्वासा तोड़ने की कोशिश करती है, वो कोई आम बकरी नहीं थी, वो एक खौफ नाक राक्ष साकतवर बकरी बन चुकी थी जो पूरे स्टेशन को सोर सोर से हिला रही थी, एतमिंट के लिए खामोशी हो जाती है, सब कुछ रुप गया था, परचानक से वो तर्वासा तोड़कर अंदर आने की कोशिश करती है, उसके साथ चील भी थी, लेकिन चैनिक अकीले ही उन्हें अंदर आने से रोक रहा था मिनिस्टर आगे आती है, और ड्रेल मिशीन से उस बकरी के सर में सुराह कर देती है, सब पहादूर मिनिस्टर को देख रहे थी, उसने बकरी को मार दिया था, कि जान में जाना आती है, तेंचा बताती है कि हमें बचाने के लिए, टेम कल तो पहर तक ही पहुंचेगी, पर को ये नहीं जानते, कि सारी टेम रिसर्च स्टेशन परी मुझूद है, उदर जिस लड़की को चीन ने काटा था, उसकी हालत भी खराब हो रही थी, टेंचा और जैने की वैसला करते हैं, कि वो मदद के लिए फोन को लेने चाहेंगी, और अपनी उस साथी को भी ढूटें हैं, जितर चीन ने काटा था, ऐसा लग रहा था, कि उसके अंदर कोई चीज चल रही हो, जैने का साथी कहता है, जो यहाँ पर रुगा हुआ था, इसको देखकर ऐसा लग रहा है, कि कोई नया जानवर पैदा होने वाला है, सभी लोग खपड़ा जाते हैं, और बाहर जान पर जैनिक उसे बंदूख दिखा कर रोक लेता है, कहता है रोक जाओ, तुम ऐसे नहीं जा सकते, उधर स्टेशन पर सब लोग शान थे, कि उन्होंने लड़के की चान बचा ली, तब ही कोई सोर सोर से दरवाजा बचाने लगता है, जब एक आत्मी दरवाजा खोलता है, तो दरवासे पर वो ही कैमरामेन था, जिसको मच्चर ने काटा था, उसका चेरा अजीब सा खौफ नाग चालों से भर गया था, वो सबसे यही कह रहा था, कि प्लीज कोई तो मेरी मदद करो, कोई तो मुझे बचा लो, लेकिन तब ही, उसके चालों में से कीड़े बाहिर जाने लगते हैं, सब के सब तर गए थे, वो पिचारा डर कर आग पर किर जाता है, जिससे उसके पूरे जिसमें आग लग गई थी, और बाहिर भाग जाता है, मिनिस्टर भी चलती से दिर्वासे को बंद कर लेती है, बाहिर जैनिक और टेंचा स्टेशन पर पहुँच जब टेंचा इसके पास आती है, तो ये उस पर भी बंदूग से वार करता है, और जैनिक को मारने की कोशिश करता है, इसी उसमें गोली चल जाती है, और सारी गुफा रोशन हो गई थी, पर तब ही गुफा से एक जीब सी राक्शस मकडी और लोमडी बाहिर आते हैं, और जैनिक के साथी को चीर फाड करकर खा जाती है, जब उन जानरों का दियान जैनिक और टेंचा पर जाता है, दोनों वहां से भागने की कोशिश करते हैं, जैनिक को तो लोमडी ने पकड़ लिया था, पर टेंचा उसे पच्चा नेती है, वो लोमडी पर वार करके उसे मार काटा था थोड़ी तेर बाद इन्हें हेलिकॉप्टर की आवास भी आ जाती है जब ये बाहर जाकर देखते हैं तो बाहर इनकी मदद के लिए लिडोग आ गए थे जाने से पहले टेंचा जैने की कमरे में जाती है जहाँ पर इनके डॉग ने एक बच्चे को पैदा किया था ये बच्चा भी लाल बैक्टिरिया की बच्चा से पैदा हुआ है जैने कुस बच्चे को मारने वाला था पर टेंचा उसको रोखती है कहती है मैं इसको साथ लेकर जाना चाती हूँ जैसे ही ये हैलिकॉप्टर में बैटते हैं तो ये एक और बाहर को देखते हैं जिस पर लान रंग की बर्फ थी मतलब एक और खत्रा इनको उस चोड़े बच्चे की आवास पी आती है जिसको टेंचा साथ लाई थी तेंचा और चैनिक दोनों एक दूसरे के करफ देखते हैं इनको आने वाले खत्रे का पता चल गया था जो खुद ये अपने साथ ला रहे थे औ हमें बताया जाता है पूरी दुनिया मोसम में बदलाओ की वच्चा से काफी परिशान है साइटिस का ये मानना था कि आने वाले दस सालों में सारी की सारी बर्फ पिकल जाएगी और पहाड़ों पर बर्फ की तैभी पिकल कर तूट जाएगी इससे बहुत नुक्सान होगा जिसके जिमेदार इंसान खुद होंगे इसके बाद तेरा सु मिटर की उन्चाई पर एक क्लाइमिट स्टेशन को दीखते हैं वहाँ पर कुछ साइटिस्ट मोसम के बारे में ही पता करने आये हुए थी इनमें एक साइटिस जैनिक था उसके साथ बाकी की तिन साथी और उस उसको पता चुलता है कि इस स्टेशन से कुछ दूरी पर जो मोसम के बारे में पता करने वाली मशीन लगाई हुई है वो खराब हो गई है वो ठीक से काम भी नहीं कर रही उस मशीन के पगार ये ठीक से काम भी नहीं कर पा रहे थी इसलिए इन्हें उस मशीन को जलसे जिल् यहीं पर जैनिक का साथ ही उससे कहता है जैनिक हमें यहां रहते हुई काफी ोक्त हो गया है तुम बहुत अलग रहते हो ऐसा क्यूं है बलकि ऐसी च mand तो हमें एक साथ रहना चाहिए अच्छी दोस्ती कन चाहिए दूसरे से जैनिक कहता है, मैं इसकी वज़ा तुम्हें बाद में बताऊंगा, अब इसी हाल तो मेरे पीछे आओ, जब ये जा रहे थी, तभी जैनिक का डॉग भूंकते हुए, अलग रास्ते पर चला जाता है, जब ये दोनों भी उसका पीछा करते हैं, वो रुक गर एक पहाड को देखते है जो लाल रंगी बर्फ की तैसे इंठका हुआ था, वो इस बर्फ को देखकर हैरान भी थे और खुश भी, इसलिए यहाँ पर जैनिक का साथी इस बर्फ का सेंपर ने लेता है, ताके बाद में ये इस पर इस सर्च इस पर चांच कर सके, जैनिक को पासी कुफा से अजीब स सांस ले रही थी, उसके पेट में कुछ खिल भी रहा था, अचानक से उस लॉम्ली का पेट भट जाता है, बाहर जैनिक को अपने डॉक की रोने की आवाज भी आ रही थी, इसलिए ये जंद बासे में चुप उठने लगता है, तो इसका सर तक्रा जाता है, इसका साथ ही भ पर कोई ध्यान नहीं देता, और अपने डॉक को बाहर ले आता है, ये वापिस से अपने स्टेशन पर आ गए थी, जैनिक का साथी, वो बर्फ का सेंपल अपनी दूसरी साथी को देता है, जो अपने साथ लाया था, इनकी साथी उसे चेक करती है, कहती है, ये अचीब इस वक्त तो कभी नहीं, गुफा के पास ये खतर नाक लोमरी फिर रही है, उसके साथ ही उससे कहते है, जैनिक अब तुम ये बहाना कर रहे हो, गुफा के पास कोई खतरा नहीं है, लेकिन ये फिर भी अगले दिन जाने का वैसला करते हैं, इनका एक साथ भी कहता है, दो का नाम टेंजा था, पर जैनिक और इसके तर्म्यान में अब अलेट की हो गई थी, टेंजा भी पहले बहारों पर ही काम किया करती थी, इधर स्टेशन पर जैनिक के साथ ही उससे समझा रहे थे, कि तुम मिनिस्टर की टीम को कुछ भी नहीं बताओगे, क्योंकि ये जिर उ बहुत अच्छा लग रहा था, कि बहुत वक्त के बाद वो टेंजा से मिलेगा, पर जैनिक के टीम पर इशान थी, कि कहीं ये सारी बातें अपनी दोस टेंजा को ना बता दे, जैनिक जब बाहिर आता है, तो उसे किसी की चलने की आवाज महसूस होती है, ये फॉरन से अप जैनिक बोल रहा है, शायद नशे में है, पर जैनिक कहता है, बहुत बड़ा खत्रा है, मुझे ये बात मिनिस्टर को बतानी होगी, इसी बात पर जैनिक और उसके साथियों में लडाई हो जाती है, उसका एक साथी समझाता है, देखो ऐसा कुछ नहीं है, तो फिर गलत वह जाओ जाकर आराम करो, जैनिक अपने डॉग को लेकर सोने चला जाता है, सुपा को जैनिक टेंचा को भी फोन करके बताता है, कि आगे मत जाना, तुम्हारी चान को खत्रा हो सकता है, पर वो भी इसकी बात नहीं मानती, और अपनी टीम को आगे चानिक का बोल देती है, फि इसने अपने ऊपर खोल चड़ाया हुआ था, ये उसे देख कर डर जाता है, और टांग मार कर पीछे करता है, इन सब के दोरान मिनिस्टर भी अपनी टीम के साथ आगे बढ़ रही थी, और ये खुब सूरच का रुकर तस्वीरे ने लेने लगते हैं, ये सब भी जैनिक के और उसकी साथ ही अजीब सी कीड़े पर रिसर्च कर रहे थी, तो वो हिलने लगता है, जिससे सब डर गए थे, उनकी साथ ही कहती है, इसकी अंदर वो ही नाल बैक्टिरिया है, जो उस पहार पर से मिला था, वो बताती है, ये अजीब कीड़ा लॉंडी और मच्छर के डिय करने से मिलकर, ये केड़ा पैदा हुआ है, जैनि कहता है, अगर इसी तरह का, कोई और चानवर इंसान को काट ले, तो क्या होगा, वो बताती है, अगर ऐसा हुआ, तो इंसान का दिमाग भी चानवर की तरह हो जाएगा, जिसके बाद जैनिक अपने कमरे में चाता है, और अपने डॉक को देखता है, उसी समझ आ गई थी, कि उसके डॉक के बेट में भी कोई क्रियेचर है, जो आइस्ता आइस्ता बड़ा हो रहा है, जैनिक एक बार फिर टेंचा को फॉन करता है, कहता है कि अभी तुम चिस रास्ते से आ रहे हो, उधर लाल बैक्टिरिया वाली के साथ इस अप खकावर्ट से हो रहा है, तो भी यहाँ पर हम एक लड़की को भागते हुए देखते हैं, जिसका पीछा लाल बैक्टिरिया वाली चील कर रही थी, उस लड़की का बाओ पत्थर से टकरा जाता है, वो गिर जाती है, और वो खतरनाक चील, उसके बाओ पर बार बार वार कर रही थी, उधर स्टेशन पर जैनिक अपनी टीम से कहता है, मैं इन सब के बारे में मिनिस्टर को बता दूँगा, पर उसकी टीम के लोग उसे मना करते हैं, कहते हैं बागल मत बनो, इस लाल वेक्टिरिया वाली बात से लोग फजूल में टर जाएंगे, औ हमारे बास बहुत बढ़ा खत्रा आने वाला है, उधर टेंचा की टीम में कैमरा मैन को भी बोहार हो गया था, इसलिए पूरी टीम उधर ही रुखने का सोचती है, उस कैमरा मैन को मच्छर ने जहां पर काटा था, वो हिस्सा सोच गया था, और उधर बस भी पढ़ने लगी जो इनके इर्दगीर्थ चपकर लगा रही थी, ये सब उस चील को देखकर डर गए थे, मिनिस्टर का बोडी गार्ड उस चील को घूली मारने की कोशिश करता है, लेकिन चील अच्छानक से गाइब हो जाती है, सब समझते हैं कि वो जा चुकी है, पर ऐसा नहीं था, वो अच्छानक से आकर बोडी कार्ड पर हमला कर देती है, और उसे मार देती है, कैमरा मैन पी, इसको मचर ने काटा था, डर कर यहां से भाग जाता है, लेकिन अपितर चैनक पर आ गया था, जो सब को बचा कर स्टेशन पर ले आता है, ये जल्दी से उस लिड़की को लिटा क मगर उसका इलाज करते हैं, जिसको चीन ने काटा था, मगर टीचा की टीम के आधे लोग बाहिरी रह गए थी, टीचा जैनक से कहती है, हमें जल्दी मदद बुलानी होगी, तुम कॉल करो, पर जैनक का साथ ही बताता है, कि हमारे तो साथी उन फोन को लेकर साथ ले गए है और वो कल सुबा तक वापिस आएंगी, इस बात पर जैनक को बहुत गुसाता है, वो उपने साथी को मारता है, कहता है तो महारी वज़ा से हम बहुत बड़े मुसीबत में फस गए हैं, मिनिस्टर यहाँ पर कहती है कि आप मेरा फोन इस्तमाल कर सकते हैं, लेकिन यह उन से कहते हैं कि इतने उनचाई पर आम फोन के सिगनल नहीं आते, हमें मदद के लिए सेटलाइट फोन ही चाहिए, यह अब कुछ भी नहीं कर सकते थी, तभी जैनक को अपने डॉक की आवास आती है, यह बड़े ही धियान से देखने चाता है, क्योंकि इसे ऐसा लग रहा था कि उसके अंदर से भी कोई अचीब सा क्रियेचर निकला होगा, इतन स्टेशन पर टेंचा जैनक के साथी से पूछती है, सच सच बताओ, तुम हम लोगों से क्या चुपा रहे हो, बाहिर जैनक के दो साथी मौसम के बारे में पता करने वाली मेशीन तक पहुँच गए थे, प जब ये उसे खोलते हैं, वो क्रियेचर अचानक से उसके मूँ पर चिपक जाता है, जब ये उसको खुद से चुटवाने की कोशिश करती है, तो इसका साथी एक पत्थर उटाकर उसके सर पर मारता है, वो केड़ा क्रियेचर तो दूर चला गया था, पर जैनक के साथी ने अपनी दूसी साथी को मार दिया था, इधर स्टेशन में टीनचा को भी लाल बैक्तिरिया वाले जानवर का पता चल जाता है, वो बहुत गुसा होती है, कहती है इतने बड़े खत्रे के बारे में उन्हें क्यों नहीं बताया, जब ये जैनक के पास जाती है, तो अपने इस्टर को गुसा आ रहा था, कि इतनी बड़े बात इन लोकों ने इन से क्यों चुपाई, वो जैनक के साथी की पिटाई करने लगती है, पर जब जैनक अपने बागी के साथी को ढूडने जा रहा था, जो तूसरे स्टेशन पर गई थे, अच्छानक से वो ही साथी आ जा दर्वासा बंद कर लेता है, अपने साथी से, अपनी दूसरी साथी का पूछता है, जो इसके साथ गई थी, वो इस से पूछता है कि वो कहां पर है, तुम्हारे पास फौन था, वो यहां पर सबसी छूट बोलता है, कहता है, कि वो तो ना जाने, कहा पहालों में गम हो सब कुछ रुप गया था परचानक से वो दर्वासा दोड़कर अंदर आने की कोशिश करती है उसके साथ चील भी थी लेकिन चैनिक अकेले ही उन्हें अंदर आने से रोक रहा था मिनिस्टर आगे आती है और ड्रिल मिशीन से उस बकरी के सर में सुराह कर देती है सब मिनिस्टर को देख रहे थी उसने बकरी को मार दिया था कि जान में जाना आती है तींचा बताती है कि हमें बचाने के लिए टेम कल तो पहर तक ही पहुंचेगी पर वो ये नहीं चानते कि सारी टेम रिसर्च स्टेशन परी मुझूद है उदर चिस लड़की को चीनने कि चले जाते हैं और बागी के लोगों ने दर्वाजी को चीनने काटा था उसको भी होशा गया था कभी ये सब उसकी टांग पर देखते हैं जितर चीनने काटा था ऐसा लग रहा था कि उसके अंदर कोई चीज चल रही हो जानिका साथ ही कहता है जो यहाँ पर रुका और उसे जला देंके ये ऐसा ही करते हैं जिससे उस लड़की की जान बच जाती है बाहर जैनिक को टेंचा जो मदद लेने गए थे वो सोच रहे थे कि शायद हम लड़की को नहीं बचा बाएंगी यहाँ से जैनिक कर साथ ही भागने की कोशिश करता है पर जैनिक उसे जिसको मच्र ने काटा था उसका चेरा अजीब सा खौफ नाग चालों से भर गया था वो सबसे यही कह रहा था कि प्लीज कोई तो मेरी मदद करो कोई तो मुझे बचा लो लेकिन तब ही उसके चालों में से कीड़े बाहर आने लगते हैं सब के सब तर गए थे वो पिचार साथी को ढूडने का नाटक कर रहा था जिसको यह मार चुका था जैनिक और टेंचा ने पनी साथी की लाश को दीख लिया था तबही जैनिक का साथी अपनी बंदूप दिखा कर उन्हें धंखाता है कि खबरदार इस बात के बारे में अगर तुमने किसी को भी बताया जो जैनिक की साथी को चीर फार करकर खा जाती है जो पन जैनरों का दियान जैनिक और टेंचा पर चाता है दोनों वहाँ से भागने की कोशिश करते हैं जैनिक को तो लोमडी में पकर लिया था पर टेंचा उसे पचा लेती है वो लोमडी पर वार करके उसे मार देती है फिर य तिर बाद इन्हे हेलिकॉप्टर की आवास पी आचाती है, जब ये बाहर जाकर देखते हैं, तो बाहर इनकी मदद के लिए लीडोग आ गए थे, जाने से पहले टेंचा जैनिक की कमरे में चाती है, जहाँ पर इनके डॉग ने एक बच्चे को पैदा किया था, ये बच्चा इनचाज साथ लाई थी, इनचा और चैनिक दोनों इक दूसरे की गर्फ देखते हैं, इनको आने वाले खत्रे का पता चल गया था, जो फूद ये अपने साथ ला रहे थे और इसी के साथ इस फिल्म के तो